Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज इस video के दौरान हम एग्रोनॉमी सब्जेक्ट के course title introductory agrometeorology and climate change में नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि है weather modifications. अब weather modifications के अंदर भी स्पेसिफिकली आज हम बात करने वाले हैं artificial rain making के बारे में। Artificial rain making जिसे हम cloud seeding भी कहते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि ये artificial rain making होती क्या है, यानी कि हम इसकी सबसे पहले डेफिनेशन के बारे में अच्छे से बात करेंगे और उसके बाद हम जानेंगे कि इससे जुड़े हुए ऐसे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो आपको पता होने चाहिए। साथ में हम ये भी जानेंगे कि ये जो artificial rain making है वो की किस तरह से जाती है, यानी कि इसके पीछे की क्या साइंस है, क्या फिनोमिना है जो काम में लिया जाता है या क्या कॉन्सेप्ट है जो हमें पता होना चाहिए, तो उसके बारे में बात करेंगे। और एट लास्ट हम ये भी जानेंगे कि इसके क्या एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। एडवांटेजेस तो आप समझते हैं कि भाई फ़ायदा तो है कि भाई बारिश करवानी है तो कृत्रिम रूप से हम अपने कंट्रोल करते हुए बारिश करवा रहे हैं तो हमें फ़ायदा तो ऑफकोर्स होगा, तभी तो करवा रहे हैं। लेकिन उसके पीछे डिसएडवांटेजेस भी हैं, कुछ हमें घाटे भी हो सकते हैं। तो वो क्या डिसएडवांटेजेस और एडवांटेजेस हैं उसके बारे में भी इस video के एंड में हम बात करने वाले हैं। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस video से जो पहले के वीडियोज़ हैं उनके अंदर हम introductory agrometeorology and climate change के ही जो पहले के टॉपिक्स हैं उनके बारे में अच्छे से बात कर चुके हैं। अगर इस video से पहले की video आपने नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये cloud seeding आखिर होती क्या है, है ना, जिसे हम रेन मेकिंग या artificial rain making भी कह रहे हैं। तो इसे हम कहते हैं कि cloud seeding is a type of weather modification that aims to change the amount और टाइप ऑफ प्रेसिपिटेशन। क्या बोला कि it is a type of weather modification, ये एक तरह का वेदर का मॉडिफिकेशन है, यानी मौसम के अंदर हम कुछ बदलाव कर रहे हैं, बदलाव कर रहे हैं, है ना, पूरी तरह से नया ही मौसम नहीं बना रहे हैं। अब ये चीज़ मैंने बोली है तो इसका एक आगे रीज़न है, अभी हम उसको समझेंगे। हम सिर्फ बदलाव कर रहे हैं वेदर के अंदर, यानी वेदर के अंदर मॉडिफाई कर रहे हैं उसे, that aims to change the amount, जिससे क्या हो, अमाउंट या टाइप ऑफ जो प्रेसिपिटेशन है, अमाउंट यानी अगर कम बारिश हो सकती है तो हम चाह रहे हैं कि बारिश थोड़ी ज़्यादा हो जाए और साथ में उसका टाइप भी चेंज हो जाए, यानी कि अगर हम चाह रहे हैं कि उसमें स्नोफॉल करवाना है या फिर हेल्स या आप जिनका कहते हैं ओलावृष्टि है उसे कंट्रोल करना है, तो कहने का मतलब अपने फ़ायदे के अनुसार हम अगर उसे चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं वेदर को, तब उस कंडीशन के अंदर या स्पेसिफिकली हम कहें बारिश के मौसम को, तब उसे हम क्या कह सकते हैं, cloud seeding कह सकते हैं। क्लाउड मतलब आप जानते हैं बादल, सीडिंग मतलब उसमें कुछ बीज बोने हैं। अब बीज काय के बोने हैं यहाँ पे, यहाँ हमारे बीज होते हैं Condensation nuclei. Condensation nuclei क्या है इसे समझाने से पहले अभी हम ये समझ रहे हैं कि एक तरह से cloud seeding आपको समझ आ गया कि हम कुल मिला के ऐसा कुछ चेंज करने वाले हैं किसके अंदर, वेदर के अंदर, जिससे कि बारिश को इन्हेंस किया जा सके, उसे बढ़ाया जा सके, है ना। तो इस तरह से हम देख रहे हैं that falls from the clouds, of course cloud से जो बारिश हो रही है उसे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। अब cloud seeding जो है इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, यानी how does cloud seeding works, कि कैसे की जाती है ये cloud seeding, है ना। तो इसे समझने से पहले मैं आपको यहाँ पे एक जो मैंने नाम लिख रखा है इनके बारे में बताना चाहूँगा, जैसे कि Vincent Joseph Schafer, है ना। Vincent Joseph Schafer जो है इन्होंने 1946 के अंदर, 1946 के अंदर पहली बार कोशिश करी थी artificial rain making को एक्सपेरिमेंटली प्रूव करके दिखाया लोगों को, है ना, लोगों को विश्वास दिलाया कि ऐसा भी संभव है, है ना। तो कहने का मतलब ये विंसेंट जो Vincent J Schafer जो है इनका नाम आप याद रखें जो कि इंपॉर्टेंट है। अब अगर हम बात करें कि इनसे भी पहले इंसानों ने काफ़ी कोशिशें की हैं artificial rain making के लिए, मतलब इंसान कोशिश कर रहे थे लगातार कि यार बारिश हो जाए, क्योंकि बारिश की डिमांड आप भी जानते हैं कितनी ज़्यादा है, पानी की पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा डिमांड है। तो इंसानों ने बहुत अजीबो-गरीब चीज़ें की हैं, मतलब जैसे कि बच्चों को कभी-कभी ज़मीन में गाड़ दिया जाता था उनकी गर्दन तक और उन्हें रुलाया जाता था कि फिर तुम रो, ताकि क्या होगा अगर ऊपर जो भी इस संसार को शक्ति चला रही है, तो कहने का मतलब ये हुआ कि जो भी शक्ति इन्हें चला रही है वो शक्ति अगर उसको दया आए तो कहीं ना कहीं बारिश हो जाए। या हम देख रहे हैं कि इस तरह से भी कोशिशें की गई थी कि हम देख रहे हैं वॉर जो होते हैं, किसी इंसानों ने ये ऑब्जर्व किया जब भी कोई वॉर हो जाता है तो उसके बाद हम देखते हैं बारिश होती है, मतलब कोई युद्ध होता है तो इंसानों को लगा कि शायद खून पसीना जब बहता है ना बहुत सारा, तब शायद परमात्मा खुश होते हैं और बारिश होती है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि कुछ भी कुछ भी मतलब ऐसे ऐसे फिनोमिनाज और ऐसे ऐसे कोशिशें की हैं, पेड़ों के ऊपर मेंढकों को लटका दिया जाता था ताकि बारिश हो जाए, तो मतलब कुछ भी हुआ है। लेकिन कोशिश सिर्फ हम देख सकते हैं कि वो जो कुछ भी एक्सपेरिमेंट्स या कह सकते हैं हम जो भी कोशिशें थी वो अब उनका कोई आज के वक्त में वजूद नहीं है या कोई मायने नहीं रखती चीज़ें। लेकिन एज ए हिस्ट्री के पार्ट के रूप में उसे अगर आप पढ़ना चाहें तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक पीडीएफ अवेलेबल कराई है, तो उसके अंदर ये सब कुछ लिखा हुआ है, मैं अपने मन से कुछ नहीं बोल रहा हूँ ना, तो आप उसे पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं कहूँ कि अगर एक्सपेरिमेंटली सबसे पहले प्रूव किसने किया तो हम देख रहे हैं विंसेंट ने सबसे पहले प्रूव किया था 1946 के अंदर, है ना। तो प्रूव कर दिया, तो क्या प्रूव कर दिया उन्होंने? देखो इंसानों को धीरे धीरे ये समझ आने लगा कि अगर हवा ऊपर उठे और हवा ठंडी होती जाए या सैचुरेटेड होती जाए, उसमें न-, नमी ज़्यादा हो, तो वो सैचुरेटेड हवा जो होगी वही वास्तव में बारिश कराएगी। तो इंसानों को ये तो समझ आएगा कि बादल हैं तो बारिश होगी, मतलब बादल हैं तो बारिश हो सकती है। लेकिन दिक्कत ये हुई कि कभी-कभी बा-, बादल भी होते हैं लेकिन उसमें से बारिश नहीं होती। तब इंसानों को लगा कि ये क्या चीज़ है, वो थोड़ा पजलिंग ची-, चीज़ हो गई कि अब बादल भी हैं यार फिर भी बारिश नहीं हो रही, उसका क्या कारण है। तब जाके समझ आया कि सिर्फ बादल होना ही बारिश के लिए इनफ नहीं है, बादलों में जो नमी है, पानी की बूंदें हैं, उनको नीचे आने के लिए उनके अंदर इतना भार भी होना चाहिए, उनके अंदर इतना वेट होना चाहिए कि ग्रेविटी उसे नीचे खींच सके। तो उन्हें इस बात के बारे में समझ आने लगा कि बादलों के अंदर एक चीज़ होनी चाहिए जिन्हें हम कह सकते हैं कंडेंसेशन न्यूक्लियाई। ऐसे छोटे-छोटे पार्टिकल्स होने चाहिए, कंडेंसेशन न्यूक्लियाई मतलब ऐसे छोटे-छोटे पार्टिकल होने चाहिए जिनके ऊपर पानी इकट्ठा हो सके या कोई भी वाटर मॉलिक्यूल जो है वो इकट्ठे हो जाएं, ताकि वो भारी हो जाएगा तो वो नीचे उतर के नीचे बारिश के रूप में आ सकेंगे, बारिश या स्नोफॉल या किसी भी रूप में नीचे आ सकते हैं। तो इंसानों को ये चीज़ समझ आई कि बादलों में एक चीज़ होनी चाहिए, क्या? कंडेंसेशन न्यूक्लियाई। नमी तो होनी ही चाहिए सफिशिएंट, साथ में उसमें कंडेंसेशन न्यूक्लियाई की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। समझ आई? तो यही वास्तव में क्या है, कॉन्सेप्ट है किसका, Artificial rain making या Cloud Seeding का। Cloud Seeding कौन से बीज बो रहे हैं हम यहाँ पे, तो हम देख रहे हैं कंडेंसेशन न्यूक्लियाई के। ये न्यूक्लियाई क्या होते हैं, तो इन जनरल हम देखते हैं कि यहाँ AgI यानी सिल्वर आयोडाइड या हम देख रहे हैं ड्राई आइस को काम में लिया जाता है। ड्राई आइस सूखी बर्फ़ या जिसे हम कह सकते हैं solid carbon dioxide, solid form of carbon dioxide को काम में लेकर क्या कराई जा सकती है, Artificial rain making की जा सकती है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि ये जो क्या कॉन्सेप्ट है इसको अगर हम पढ़ें तो cloud seeding technology allows human to manipulate the structure of clouds. Cloud का जो स्ट्रक्चर है उसे मैनिपुलेट यानी उसमें हेर फेर कर सकते हैं हम, और बाय एडिंग कंडेंसेशन न्यूक्लियाई। कैसे, तो हम उसमें कंडेंसेशन न्यूक्लियाई डाल सकते हैं इनटू द क्लाउड्स। इसमें इससे क्या होगा, हम देख रहे हैं कि ये जो कंडेंसेशन न्यूक्लियाई हम कह रहे हैं ड्राई आइस या हम जो कह रहे हैं AgI, ये ही क्यों काम में लिए जाते हैं, यही केमिकल्स क्यों इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि these particles have ice like structure, बर्फ जैसा स्ट्रक्चर होता है इनका, बर्फ जैसा स्ट्रक्चर होता है। तो फिर हम देखते हैं जब पानी आसपास आता है तो उसको लगता है अरे मेरा स्ट्रक्चर इसका स्ट्रक्चर सेम सेम है, तो सम समान को घोलता है। केमिस्ट्री का एक कॉन्सेप्ट है, आप शायद जानते होंगे कि भाई लाइक डिजॉल्व्स लाइक, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ कि वाटर मॉलिक्यूल्स कोशिश करते हैं कि भाई पकड़ लो इसको, तो वो उसके ऊपर जैसे ही पकड़ने की कोशिश करते हैं तो वो मॉलिक्यूल अल्टीमेटली बड़ा हो जाता है, बड़ा हो जाता है तो वो नीचे की तरफ बारिश के रूप में नीचे गिरता है, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ, so water crystals can easily cling on the particle, cling मतलब एक ऊपर चढ़ जाते हैं उस पार्टिकल्स के ऊपर और अल्टीमेटली वो बारिश के रूप में नीचे आ जाते हैं। तो कहने का मतलब समझ आया आपको? कहने का मतलब ये है कि यहाँ मेन कॉन्सेप्ट जो है वो कंडेंसेशन न्यूक्लियाई का होता है। अब Cloud Seeding जो है वास्तव में हम कह सकते हैं दो तरह से टाइप्स के रूप में भी पढ़ी जाती है। एक हम कहते हैं hygroscopic, हम देख रहे हैं Cloud Seeding, और साथ में दूसरी टर्म यूज़ करते हैं हम glaciogenic cloud seeding. अब glaciogenic cloud seeding जो होती है वो कोल्ड क्लाउड्स के लिए की जाती है, और हम देख रहे हैं hygroscopic cloud seeding जो है वो वार्म क्लाउड्स के लिए की जाती है। अब कोल्ड क्लाउड क्या है भाई, वार्म क्लाउड क्या है? तो कोल्ड क्लाउड हम तब कह देते हैं जब बादलों का टेम्परेचर माइनस में होता है।
माइनस में होता है यानी नेगेटिव में होता है, मतलब बहुत ज़्यादा ठंडे होते हैं। तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि भाई बादल जब इतने ज़्यादा ठंडे होते हैं, माइनस पंद्रह पंद्रह डिग्री सेल्सियस तक ठंडे होते हैं, तो उसमें पानी जो है वो बर्फ़ क्यों नहीं बन जाता, पानी की बूंदें पड़ी रहती हैं वहाँ पे। सुपर कूल्ड स्टेट के अंदर हम इसे कहते हैं। सुपर कूल्ड स्टेट के अंदर इसलिए हो जाता है कि हम देखते हैं कि पानी की जो बूंदें हैं वो वास्तव में हम देख रहे हैं लेटेंट हीट की वजह से, लेटेंट हीट मिल ना पाने की वजह से अपनी स्टेट चेंज नहीं कर पाती हैं। साथ में हम देखते हैं उनके पास कंडेंसेशन न्यूक्लियाई अवेलेबल नहीं होते, इस वजह से वो नहीं बदल पाती। तब इंसानों को ये चीज़ समझ आ गई तो हम कोशिश करते हैं कि एयरक्राफ्ट के ज़रिए, मतलब हवाई जहाज़ के रूप में, या हम कह सकते हैं नीचे धरती से ही कुछ कोशिश करते हैं अल्टीमेटली ये केमिकल्स ऊपर तक पहुंचाएं, बादलों तक ऊपर पहुंचा दें। अगर बादलों पे ये पहुंच जाएगा तो उससे क्या हो जाएगा, कंडेंसेशन न्यूक्लियाई मिल जाएगा, पानी चढ़ जाएगा उसके ऊपर और बर्फ़ पड़ेगा। तो ग्लेशियोजेनिक वर्ड मैंने आपको यूज़ करने के रूप में बताया कि ग्लेशियोजेनिक वर्ड मतलब है बर्फ़ के रूप में। जब हम कोशिश कर रहे हैं कि जैसे कि हम कहें AGI या ये जो CO2 वगैरह हम काम में ले रहे हैं ड्राई आइस, ये अल्टीमेटली बहुत ज़्यादा ठंडे बादलों में किया जा रहा है तो बर्फ़ वाले पार्टिकल्स बनेंगे, तो उसे हम एक तरह से कह सकते हैं हाई ग्लेशियोजेनिक। ग्लेशियल वर्ड का मतलब बर्फ़ से बनना होता है। और वहीं अगर हम कहें कौन सा, हाइग्रोस्कोपिक, तो हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई में आप याद रखें कि यहाँ NaCl का इस्तेमाल किया जाता है। सोडियम क्लोराइड जैसे पार्टिकल भी काम में लिए जाते हैं, नमक जिसे हम कहते हैं, उसका नेचर होता है हाइग्रोस्कोपिक। हाइग्रोस्कोपिक मतलब पानी को पकड़ सकता है वो, है ना। नमक जो होता है आपको भी पता होना चाहिए, हाइग्रोस्कोपिक नेचर होता है, नमी को पकड़ सकता है वो, तो नमी को पकड़ सकता है। तो अल्टीमेटली कहने का मतलब ये हुआ कि बादल अगर गर्म है, वार्म है, उसका टेम्परेचर ज़ीरो से ज़्यादा है, तो उस कंडीशन में हम वहाँ पे NaCl का भी इस्तेमाल देखते हैं Cloud Seeding में। तो इस तरह से मोटा-मोटी आपको पता होना चाहिए, glaciogenic cloud seeding भी होती है, hygroscopic cloud seeding भी होती है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इस तरह से उसके कुछ टाइप्स होते हैं। हिस्ट्री के रूप में मैंने आपको एक पॉइंट विंसेंट के रूप में इंपॉर्टेंट बताया, साथ में मैंने आपको बताया कि Cloud Seeding की डेफिनेशन क्या होती है। ओके, तो चलिए अब हम बात करते हैं कि एडवांटेजेस ऑफ Cloud Seeding और साथ में डिसएडवांटेजेस क्या हैं, यानी फ़ायदे और नुकसान क्या क्या हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो देखिए, क्रिएट मोर रेन। अब आपको ये बात तो समझ आ गई कि भाई आर्टिफिशियली rain making कर रहे हैं तो रेन के जो भी फ़ायदे हैं वो हमारे अल्टीमेटली बढ़ जाएंगे। रेन के फ़ायदे जैसे कि हम कह सकते हैं this can improve the crop productivity. भाई क्रॉप्स की प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, भाई पानी चाहिए ज़मीन पे, तो रेन फेड एग्रीकल्चर है जिन जगहों पे डिपेंडेंट है बारिश के ऊपर ही जो किसान, उसके लिए तो बढ़िया बात हो गई ना। तो कहने का मतलब can increase vegetation cover in the area. Area के अंदर जो भी हम देख रहे हैं वेजिटेशन कवर होगा, अल्टीमेटली जो हम कह रहे हैं जो भी वानस्पतिक जो हम देख सकते हैं बढ़ जाएगा, अल्टीमेटली प्लांटेशन वहाँ पे बढ़ जाएगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि बारिशें ज़्यादा होंगी तो उसके भी अलग-अलग जो भी फ़ायदे होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन, हाइड्रो, हम देख रहे हैं कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जो भी जनरेट कर रहे हैं, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ कि पानी के जो भी फ़ायदे हैं अल्टीमेटली वो हमारे लिए बढ़ सकते हैं। और दूसरा हम देख सकते हैं रेगुलेट एटमॉस्फेरिक कंडीशंस और हेल का साइज़, मतलब हेल का साइज़ आपने समझा कि जो ओले होते हैं, है ना, वो condensation न्यूक्लियाई कम प्रोवाइड करवाना है, या कहने का मतलब ये हुआ कि हेल्स का साइज़ भी हम स्टॉर्म्स वगैरह के अंदर क्या कर सकते हैं, रेगुलेट कर सकते हैं। और साथ में रिड्यूस इम्पैक्ट ऑफ ड्रॉट, सूखा सूखा अगर कहीं पड़ सकता है, जहाँ बादल वगैरह अगर अवेलेबिलिटी हो सकती है लेकिन सूखे वाली कंडीशंस पैदा हो सकती हैं, है ना। सूखा अल्टीमेटली क्या होता है, ड्रॉट के ऊपर हमने पिछले वीडियोज़ में अच्छे से बात करी है। अगर ड्रॉट के ऊपर आपने पूरा वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि reduce the impact of drought का मतलब हम देख सकते हैं कि रेनफॉल जो है वो आर्टिफिशियली अगर हम करवा रहे हैं तो उससे 33% तक रेनफॉल बढ़ सकता है। Cloud Seeding से 33% तक साइंटिफिकली एक डाटा दिया जाता है, 33% तक बढ़ाया जा सकता है रेनफॉल को, बढ़ाया जा सकता है। यहाँ पे भी मैंने कहा क्रिएट मोर रेन, तो मतलब ये बार बार मैं इस चीज़ के ऊपर फोकस करने जा रहा हूँ। पहले भी मैंने आपको कहा कि इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखें कि रेन को हम सिर्फ इंड्यूस कर रहे हैं यहाँ पे, अलग से खुद से रेन नहीं बना रहे हैं, है ना। ऐसा नहीं है कि साफ मौसम में एकदम रेगिस्तानी इलाका है और हम कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ आर्टिफिशियल रेन करवा देंगे हम, ऐसा नहीं। हमारे को बादलों की पहले ज़रूरत है, हम बस उनको बादलों में से बारिश निकलवा सकते हैं, हमें बादल की ज़रूरत पड़ेगी। अल्टीमेटली हवा के अंदर वहाँ ऊपर नमी होनी चाहिए, बादल होने चाहिए, तब जाके हम उसमें से क्या करवा सकते हैं, बारिश करवा सकते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ, इस चीज़ को हम एक डिसएडवांटेज के रूप में पढ़ लेंगे कि पहला तो disadvantage potential harmful, potentially harmful to environment and humans. ये मर्ज सा हो रहा है तो ध्यान से पढ़ें। Potentially harmful to environment and humans, ये जो केमिकल्स वगैरह हैं आपने डाल दिए इतने सारे, है ना, तो वो ह्यूमन को भी अफेक्ट करेंगे, इकोसिस्टम को भी अफेक्ट करेंगे। तो ये केमिकल्स हम जो देख रहे हैं वो एनवायरनमेंट और इंसानों के लिए ठीक नहीं है। स्किन इरिटेशंस वगैरह जैसी दिक्कतें देख सकते हैं सिल्वर आयोडाइड वगैरह की वजह से। तो कहने का मतलब ये हमारे लिए हार्मफुल हैं कुछ। और साथ में expensive and a lot of research is required, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है ये चीज़, बहुत ज़्यादा पैसा लगता है इसके अंदर, लाखों करोड़ों रुपए लगते हैं, है ना। और हम और आप जैसे कोई भी इंसान नहीं करवा सकते artificial rain making, है ना, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा रिसर्च की ज़रूरत है। आपने काफ़ी सारा सिल्वर आयोडाइड ऊपर से बरसवा दिया, वो नीचे आ गया सीधा सीधा, उससे प्रोड्यूस ही नहीं हुई बारिश, तो करा कराया वो पानी फिर जाना। तो कहने का मतलब बहुत ज़्यादा रिसर्च और एकदम टेक्निकली इन सब चीज़ों को करना पड़ता है, है ना। तो अच्छी टीम होनी चाहिए और पूरा एक एक्सपीरियंसड आपके पास नॉलेज होना चाहिए। और साथ में can not work in the absence of cloud, ये चीज़ तो आपको मैंने बताई कि बादल है ही नहीं तो आप artificial rain making नहीं करवाएंगे, या तो आपको कुछ ऐसे केमिकल्स वगैरह के रूप में पूरा माहौल क्रिएट करना पड़ेगा उस माइक्रो क्लाइमेट के रूप में, उस जगह के ऊपर बादल पहले बनाने पड़ेंगे। बादल बनाने के बाद आप आर्टिफिशियल, अब बादल कैसे बनाएंगे तो उसके अंदर भी कहीं ना कहीं गैसेस को इकट्ठा करते हुए हम देख रहे हैं कि कैल्शियम कार्बाइड, अमोनियम नाइट्रेट जैसे कुछ हम देखते हैं केमिकल्स डाले जाते हैं, जिससे कि टेम्परेचर वहाँ का एकदम कम होता है, जिससे कि वहाँ बादल बने। बादल बनने के बाद हम क्या करते हैं अल्टीमेटली Artificial rain making कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि पहली चीज़ क्या है, बादल होने चाहिए, है ना। तभी इस चीज़ को आप ध्यान रखिए, मैं फोकस कर रहा हूँ कि बादल ही नहीं है तो Artificial rain making करना सही या कह सकते हैं टेक्निकली सही नहीं है। Rain making word use तब किया जाता है जब हम कह रहे हैं इन्हेंस कर रहे हैं हम रेन को, कि जो बादल हैं वो या बारिश जितनी हो सकती है उसे बढ़ा सकते हैं, है ना, तो उसे रेगुलेट कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ, इस तरह से हमने कुछ जाने इसकी कुछ एडवांटेजेस और साथ में डिसएडवांटेजेस। ओके, तो ये था हमारा आज का video और हमेशा की तरह इस video के अंदर मैंने आपको जो कुछ भी एक्सप्लेन किया है उसकी एक पीडीएफ फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप उसे डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। उस पीडीएफ के अंदर यहाँ जो मैंने एक्सप्लेन किया उससे भी कई चीज़ें और अच्छे से एलेबरेट करके बताई गई हैं, आप चाहें तो उसे पढ़कर और अच्छे से इस टॉपिक को क्लियर कर सकते हैं। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस video से पहले के वीडियोज़ में हम introductory agrometeorology and climate change के और भी टॉपिक्स के बारे में बात कर चुके हैं और आने वाले वीडियोस के अंदर जो टॉपिक्स बचे हैं उनके बारे में भी बात करने वाले हैं। तो इस video से पहले की video आपने नहीं देखे हों तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। उन सभी टॉपिक्स की जो पीडीएफ हैं, उनके जो नोट्स हैं वो भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हर video के अवेलेबल होते हैं, तो आप उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप जनरल एग्रीकल्चर की क्वेश्चन आंसर्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और इस video को आप लाइक ज़रूर करें, क्योंकि इस video को लाइक करने से इस चैनल को सपोर्ट तो मिलेगा ही, साथ में यूट्यूब को समझ आएगा कि इस चैनल के जो वीडियोस हैं वो आपको पसंद आ रहे हैं या आपके लिए हेल्पफुल हैं, तो यूट्यूब आप ही के साथ आपके जैसे जो और भी स्टूडेंट्स हैं उन तक ये video को पहुंचाएगा, है ना। तो इस चैनल को भी सपोर्ट मिलेगा, उन स्टूडेंट्स तक भी कुछ video या नॉलेजफुल video पहुंच सकता है। तो इस video को लाइक ज़रूर करें। साथ ही मैं आपको कहना चाहूँगा कि इसी तरह की वीडियोस के लिए जुड़े रहिएगा GRICULTURAL STUDIES से।